C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तूत है कक्षा 9 के लिए उर्दू की पाठे पुस्तक नवाय उर्दू भाग 1 आईए सुनते हैं नवाय उर्दू भाग 1 का आठवा सबक Information Technology सफ़ा नंबर 89 Information Technology Information का मतलब है इतिलाद एक वक्त था जब कहा जाता था कि जो जिस कदर कम जानता है उतना ही मज़े में है लेकिन आज मौमला इसके बरक्स है यानि जो जिस कदर कम जानता है उतना ही घाटे में है ये 21 सदी है जिसे Information Technology की सदी कहा जाता है यहाँ ज्यादा से ज्यादा जानने वाला ही फायदे में है इसकी वज़ा इनसानी नफसियात है हम देखते हैं कि इनसान में तजस्स का माददा है वो हर आन कुछ करना और होना चाहता है इसी तजस्स ने ऐसी ऐसी इजादात कराई कि साइन्स और टेकनोलिजी के इस दोर में भी उन पर गोर करें तो अकल दंग रह जाती है हम एक बाखबर और तरक्याफ़ता मौशरे में सांस ले रहे हैं हर पल, हर लमहा, कोई ना कोई खबर या इतला हमें मिलती रहती है जरा गोर कीजिए के अब्तिदाई इनसान ने बेखबरी या लाइल्मी की जिन्दगी किस तरह गुजारी होगी दिवानों की तरह इधर से उधर दोरता फिरता होगा उस कैफियत में जरा सी आहट, इनसानी या हैवानी चीख और धमाके से उसके पूरे बतन में संसनी दोड़ जाती होगी उसकी आँखें जिन चीजों के देखने की आदी हो गई होगी उसके कान जिन आवाजों से मानूस हो चुके होगे उनसे हट कर जो कुछ नजर आया होगा उसने आखें फाड़ फाड़ कर देखा होगा जब पहली मरतबा एक धलान से लुड़कता हुआ गोल पत्थर उसके सामने आया तो उसकी हरकत और रफ़तार ने उसे कुछ करने पर रुकसाया पत्थर के उस लुड़कने चलने और गूमने के अमल ने उसे सोचने पर मचबूर किया और फिर उसी वाकिये से पहीये की आईज़ाद हुई और इंसान बेखबरी के दुनिया से बाहर आया देखते ही देखते इनसान पत्थर के एहद से दस्तिकारी और फिर मशीनी एहद में पहुँच गया तरहा तरहा की इजादात ने बाखबर और महजब मुआशरे में रहने की तहरीक दी चुनांचे हाथ से चलाई जाने वाली मुखतलिफ कामों की मशीने वजीट में आई काखस और छबाई की मशीन यानि प्रिंटिंग प्रेस की इजाद ने इनसान को पूरी दुनिया से बाखबर रहने और अपनी बात को दूसरों तक पहुँचाने के वसीला फरहम किया सफा नंबर असी इनसान हमेशा से खूब से खूब तरकी तलाश में रहा है इसी तलाश और जुस्तुजू से टेलिग्राफ, टेलेफोन, वायरलेस, रेडियो, ट्रांजिस्टर, सैटलाइट, टेलेक्स, फैक्स, कंप्यूटर, पेजर, केबल, नेटवर्क और इंटरनेट जैसी इजादात सामने आई अब इतलावात, खबरों की फराहमी और खबर रसानी का दुनिया भर में एक जाल बिच गया है 1830 इसवी में टेलिग्राफ और 1876 इसवी में टेलिफोन की इजाद के वक्त मौजिदों ने तो ये जरूर सोचा होगा कि हमारी इजादात आईंता समाने में इजाफे और तबदीलियों के साथ दुनिया की गिरां गदर खिद्मत अंजाम देंगी लेकिन उन्हें ये खयाल नहीं आया होगा कि सो डेर सो बरस बात खबर या पैगाम रसानी का एक ऐसा मसबूत और मर्बूत निजाम वजूद में आएगा जो इस वजीयो अरीज दुनिया को समेट कर रखतेगा और जिसे इन्फॉर्मेशन टेकनोलोजी का नाम दिया जाएगा आज घर के एक गोशी में मेज पर रखा हुआ टेलिविजन या कम्प्यूटर हमें दुनिया भर के मौामलात से हर पल बाखबर करता रहता है जदी टेकनोलोजी की बदौलत 24 खंटे 7 समंदर पार की बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी खबरें, इतलात और पैगामात पलग जपकते इधर से उधर और उधर से इधर पहुँच जाती है फौरी तरसील के इस अमल को Information Technology के नाम से जाना जाता है इस इतलाती तकनीक को टेलिविजन और कम्प्यूटर ने फरोग दिया यानि खबर जो पहले कान के परदे से दिमाग तक पहुँचती थी, अब स्क्रीन पर नजर आने लगी इनसानी जहन ने इसी पर इक्तिफा नहीं किया, बलके टेलिविजन और कम्प्यूटर के स्क्रीन को ऐसे पर अता किये के दिनों का फासला लम्हों में तैह होने लगा तेज रफ्तारी और बरवक्त अमले तरसील ने दुनिया को एक आलमी गाउं यानि ग्लोबल विलेज बना दिया है सफ़ा नंबर 81 टेलिविजन दुनिया में चंद ही लोग ऐसे होंगे जो टेलिविजन से वाकिफ ना हों दिन भर में अन गिनत बार ये नाम जबान पर आता है टेलि और विजन दो अलग-अलग जबानों के लफ्स हैं टेलि युनानी लफ्स है जिसके माने हैं फासले से या दूर से विजन लातीनी जबान से लिया गया है इसके माने हैं देखना नजराना इस तरह टेलिविजन के मजमुई मायने हुए दूर या फासले से देखना या नजर आना आम आत्मी के लिए सिनेमा बड़ा पर्दा यानी बिग स्क्रीन है और टेलिविजन छोटा पर्दा यानी स्मॉर स्क्रीन है लेकिन टेलिवीजन का ये छोटा पड़ता सिनेमा के मकाबले में ज्यादा मौसर और मुफीद है सिनेमा की दुनिया महदूद है और टेलिवीजन की ला महदूद सिनेमा हौल में मुकररा वक्त में एक ही फिल्म दिन के मुखतलिफ हिस्सों में देख सकते हैं जबकि टेलिवीजन के अनकिनत चैनलों में रिमोट का बटन दबाते ही चैनल बदल जाता है इसी तरह चैनल बदल बदल कर तफरीही स्रीज, मुखतलिफ मौजवात पर तर्तीब दिये गए प्रोग्राम या खबरें 24 घंटे देख सकते हैं तकनीक के एदबार से टेलिवीजन रेडियो की ऐसी तरक्की आफ़ता शकल है जिसे हम सुनते ही नहीं देख भी सकते हैं टेलिवीजन आजकल जिन्दगी की जरूरत बन गया है इसके मुतदित चैनल्स खबरों और मौमलास से भरपूर प्रोग्राम पेश करते हैं लेकिन ऐसे चैनल्स जो सिर्फ सीरियल्स और तफ्रीही प्रोग्राम पेश करते हैं इसके इफादी पहलू पर खाली बागए हैं कम्प्यूटर अगले वक्तों के कहानियों में एक कहानी अलादीन और जादूई चिराख है अलादीन जब-जब उस चिराख को रगड़ता तो एक जिन बरामत होता और कहता क्या हुक्म है मेरे आखा बीस्वी सधी की इजाद कम्प्यूटर भी एक जिन की तरह है जो हर वक्त इनसानी एहकाम का ताबे नजर आता है कम्प्यूटर ऐसा मशीनी आला है जो अकल से आरी है मगर अमल में हजारों जिनों पर भारी है कम्प्यूटर इलेक्ट्रोनिक्स की देन है जिसने हमारी जिन्दिगी के हर शोबे को मुतासिर किया है कम्प्यूटर का बुन्यादी मकसद हर तरहा की मालूमात को यक्चा करना और उन्हें तर्तीब देना है सफ़ा नंबर 82 लातीनी जबान का एक लफ्स कम्प्यूटियर है जिसके मानी है आदादो शुमार यानी डेटा का हिसाब किताब करना यही लातीनी लफ्स अब कम्प्यूटर की शकल में इस इलेक्ट्रोनिक इजात का नाम है इंटरनेट इंटरनेट कम्प्यूटर के किसी एक अमल या तरिकायकार का नाम नहीं इंटरनेट का तालुख एक से जायत कम्प्यूटरों से है जब एक कंप्योटर को किसी दूसरे कंप्योटर से जोड़ा जाता है, तो दोनों एक दूसरे की मौलुमात, आदादो शुमार और प्रोग्राम की फाइलें एक से दूसरे में मुंत्किल कर सकते हैं. इसी तरह 2-3 और 3-4 और अंगिनत कंप्यूटरों से राप्ते का अमल नेट वर्क कहलाता है नेट वर्क छोटे पेमाने पर एक दफ़्तर या एक इदारे में हो सकता है इसे Local Area Network कहते हैं लेकिन जब इसी नेटवर्क को वसी पैमाने पर इस तरह इस्तेमाल किया जाता है कि पूरी दुनिया के कम्प्यूटर बाहम मर्बूत हो जाएं तो ये तरेकाइकार वाइड एरिया नेटवर्क कहलाता है आप कह सकते हैं कि इंटरनेट दुनिया भर में फैले हुए नेटवर्क का नेटवर्क है जिसके जरिये पूरी दुनिया में कम्प्यूटर एक दूसरे से जुड़े हुए है इस आलमी इंटरनेट को इंफर्मेशन सुपर हाइवे यानि मालुमात की शाहराह का नाम दिया गया है इंटरनेट का सबसे बड़ा फायदा ये है कि घर बैठे दुनिया भर की मालुमात कम वक्त और कम खर्च में हासिल हो सकती है अपने कंप्यूटर नेटवर्क के जरिये दुनिया भर में फैले हुए अजीज और अकारिब से बातचीत कर सकते हैं तालीम, कारोबार, सेहत और बीमारी से मुतालिक मशवरे दस्तियाब हो सकते हैं सफर और तरीका सफर के लिए इंटरनेट एक रहबर का काम अन्जाम देता है इंटरनेट के वसीले से आप दुनिया भर से निजी या तिजारती अशिया का ओर्डर दे कर उन्हें घर बैठे हासिल कर सकते हैं दुनिया भर के अखबारात और रिसालों का मुताला कर सकते हैं सफ़ा नंबर 83 दर हकीकत इंटरनेट ने दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में रहने वाले अफराद को एक छोटी आलमी बिरादरी में बदल दिया है अब एक जैसी दिल्चस्पी रखने वाले इंटरनेट के तवस्त से बाअसानी एकसा दिल्चस्पी रखने वालों से राप्ता कायम कर सकते हैं ईमेल ईमेल इलेक्टरॉनिक मेल का मुख्तसर नाम है इससे मुराद है बर्की तारों के जरिये पहगाम रसानी आप दुनिया के किसी भी हिस्से में पेगाम या इतला भीजने के लिए डाकतार या टेलिफून का इस्तिमाल करते हैं कम्प्यूटर और इंटरनेट ने इस पेगाम रसानी के काम को आसान और तेज रफ़तार बना दिया है आपके पास कोई भी कम्प्यूटर हो और वो नेटवर्क से जुड़ा हो तो आप अपना पेगाम, इतला या खबर कम्पोस करें जब आप कम्प्यूटर के जरीए इमेल भेशते हैं तो ये बराहे रास्त नहीं पहुँचता बलकि आपका पेगाम पहुँचने के लिए मुतालिका शख्स और उसी के इमेल का पता कम्पोस किया जाता है आपने किसी इमेल में इस तरह देखा होगा जैसे abc.gel.net.in यहाँ abc उस शख्स या इदारे का नाम है जिसे इमेल भीजा गया है एट अलामत है इमेल की जेल वो इदारा है जो इमेल इंटरनेट सर्विस फरहम कर रहा है इसके बाद उस मुल्क का मुख्तसर नाम जहां पेगाम पहिजा जा रहा है इमेल ना तो डाक है ना ही टेलेफून कॉल यह एक नया मवासलाती निजाम है इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि डाक के खतों के मुकाबले में इंतहाई तेज रफ्तार और सस्ता है इसके लिए पोस्ट मैन की आमद या टेलेफून की घंटी बजने का इंतिजार नहीं करना होता खत खोल कर किसी दूसरे शखस के पढ़ने या डाक की गड़बड या दूसरे शखस का फोन सुनने का खत्शा भी नहीं होता आप जिसे इमेल भेज रहे हैं वो अपने कम्प्यूटर पर किसी भी वक्त इमेल खोल कर पढ़ सकता है और इसी तरह अगले लम्हें जवाब दे सकता है Information Technology बुनियादी तोर पर कम्प्यूटर की देन है Computer जिसके मुतालिक किसी ने कहा था कि 21 वी सदी में Computer से जो लोग दूर रहेंगे उनका शुमार जाहिलों में होगा सफ़ा नंबर 84 मश्क लवजो मानी तजस्स खोज जानने की खौहिश सानिहा सद्मा पहुँचाने वाला वाकिया हाथसा लाइल्मी बेखबरी किसी बात का ना जानना वसीला जरिया वास्ता सबब फराहम करना एकठा करना मौजिद इजाद करने वाला गिरां कदर इंतहाई कीम्ती मर्बूत बाहम तालुग रखने वाला तहरीर, खयाल, बयान, चीजें जिन में आप से तालुख हो निजाम इंतिजाम, बंदबस्थ मवासलात एक जगह से दूसरी जगह खबरें या इतलात पहुँचाना या ले जाने के जराए इश्तराप साजह, हिस्सेदारी एहकाम हुक्म की जमा ताबे मातहथ, फर्भांबर्दार, मती आरी खाली, यानि किसी चीज़ के ना होनी की हालत साजगार मुआफिक, मुनासिब, मौजू निकात नुक्ता, नुक्ते की जमा, बारीक बातें निजी जाती सफ़ा नंबर 85 गोर करने की बात इस मस्मून की इप्तिदा में कदीम दोर के इनसान की जिन्दगी पर रोशनी डाली गई है कि आज के इनसान के मुकाबले में वो किस कदर कम बाते जानता था पहिये की इजाद ने एक इनकलाब बर्पा किया पहिये की बदौलत मशीने इजाद हुई फिर बिजली सामने आई तो मशीने हाथ के बजाए बिजली से चलने लगी अखबार, रिसाले और किताबें शाह होने लगी और इस तरह एक खते का इनसान जमीन के दूसरे खते पर रहने वाले अफरास से वाकिफ होने लगा इन इजादाद ने इनसान को मज़ीद गोर फिक्र और खूब से खूबतर की तलाश पर आमादा किया ये इजादाद मौजूदा मवासलाती निजाम की पहली सीड़ी हैं उननीसवी सदी में सनती इनकलाब के बाद साइन्स और टेक्नोलोजी के जरिये साइन्स दानों ने ऐसे आलाद इजात किये जो कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा काम अनजाम देने लगे मसलन तेज रफतार रेल गाडियां कारें जहाज रॉकिट खलाई मेहमात में काम आने वाले जहाज इतलाद फराहम करने वाले टेलिग्राफ टेलिफोन वगेरा बीस्वी सदी में रेडियो टेलिवीजन और कम्प्यूटर ने काइनास से मतालिक इनसानी मालूमात में इजाफा किया खास्तार पर कम्प्यूटर ने सोचने का ढ़ंग बदल दिया ये सही है कि कम्प्यूटर इनसान की तरह सोचने और गौर करने की सलाहियत नहीं रखता लेकिन इनसान से कहीं ज्यादा तेज रफतारी से अपना काम अन्जाम देता है कहा जाता है कि एक दर्मियाने साइस का कम्प्यूटर एक सेकेंड में तक्रीबन एक मिलियन एहकामात पर अमल कर सकता है जबके उसी काम को करने में एक इंसान को पूरा एक साल चाहिए और वो भी दिन रात उसी काम में मसरूफ रहे तब सफ़ा नंबर 86 सवालों के जवाब लिखिए सवाल नंबर एक इप्तदाई दौर के इंसान की जिन्दगी कैसी थी? सवाल नंबर दो आजके एहद को इन्फोर्मेशन टेक्नलोजी की सधी क्यों कहा गया है? सवाल नंबर तीन हमारी जिन्दगी में टेलिवीजन की क्या एहमियत है? सवाल नमबर चार कम्प्यूटर ने हमारी जिन्दगी के हर शोबे को किस तरह मुतासिर किया है? तफसील से लिखिये सवाल नमबर पांच इंटरनेट के क्या फाइदे है? सवाल नमबर छे इंटरनेट की मदद से उर्दू शायरों और अधीबों के बारे में मालुमात हासिल कीजिए इंफोर्मेशन टेक्नोलोजी की तरक्की के बारे में इंफोर्मेशन टेक्नोलोजी की तरक्की के बारे में मुखतसर नोट लिखिए इसी के साथ नवाय उर्दू भाग एक का आठवा सबक यहां खत्म हुआ इसके बाद सबक नो आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत